हेलो दोस्तों, रोज़ की तरह Anand Lekhni Vlogs में सबका हार्दिक स्वागत है। आज दोस्तों रोज़ की तरह प्रेरणादायक विचारों के अनुसार दोस्तों आज के परिवेश में, आज के प्रतिस्पर्धा के युग में, आज के भागा दौड़ी के युग में और संसाधनों की बहुलता और कम जल बल, जन जन बल से अधिक कार्य करने की क्षमता, इस प्रकार की टेक्नोलॉजी जो आज विकसित होने जा रही है, उसके लिए कैसे हमको अपने को आगे बढ़ाना चाहिए, उस टेक्नोलॉजी, उस तकनीकी की दौड़ में कैसे हमको आगे बढ़ना चाहिए, प्रेरणा स्रोत के रूप में मैंने दोस्तों अपने विचारों को व्यक्त करने की कोशिश की है। दोस्तों आज के जो, आज का जो दौर चल रहा है, क्योंकि आज तकनीकी व्यवस्था इतनी सुलभ हो गई है कि एक हज़ार लोगों का कार्य केवल दस लोग कर, दस यानी दस लोग कर रहे हैं। मशीनी युग में मशीनों के द्वारा संचालित किया हुआ कार्य एक व्यक्ति ही उस मशीन को संचालित करके कार्यों की गति को लगातार बढ़ा रहा है। इस प्रकार की तकनीकी पूरे विश्व में बहुत ही तीव्र गति से चल रही है। आने वाला भविष्य क्या होगा, ये इसका कोई समाधान क्या होगा, वह भी एक सोचनीय विषय है। <clears throat> तो दोस्तों आज के दौर में सबसे ज़्यादा ज़रूरत हमको लीडर्स की होती है, जो किसी कार्य को लीड करते हैं। कैसे हमको इतने मानव यानी जनबल को रोटी, कपड़ा, मकान और अन्य आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए और उस जो उत्कृष्ट लीडर होते हैं उनको दोस्तों सात घातक पापों से बचते, से बचने की, के भाव उनके अंतर में होनी चाहिए। तभी हम आज की प्रतिस्पर्धा के युग में अपनी जो लीडरशिप है उसको आगे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, सबसे बड़ी प्रथम बात यह है कि सम्मान पाने के बजाय लोकप्रिय होने की कोशिश करना चाहिए। आज सम्मान का दौर उतना मायने नहीं रखता है जितना लोकप्रिय, लोगों में जो प्रिय हो। अगर किसी को उत्कृष्ट लीडर की भूमिका अदा करनी है तो टीम के, दूसरा है दोस्तों, टीम के सदस्यों से सलाह या सराहना का आग्रह न करना, ये लीडरशिप की पहचान होती है। तीसरी चीज़ है दोस्तों, योग्यता के बजाय नियमों पर जोर देकर और व्यक्तिगत प्रतिभा को हतोत्साहित करना और आलोचना को रचनात्मक रखना। किसी प्रकार की आलोचना होती है उसमें किसी प्रकार की रचनात्मकता का ध्यान न रखना और टीम के सदस्यों में जिम्मेदारी का एहसास विकसित न करना। ये जो है इन सात प्रकार के जो घातक पाप होते हैं वह लीडरशिप के लिए बहुत ही हानिकारक होते हैं। तो किन कारणों से लीडर एक उत्कृष्ट लीडर नहीं बन सकता है, उसके कमियों के कारण है। और टीम के सदस्यों में जिम्मेदारी का एहसास विकसित न करना। जब तक हम टीम के सदस्यों के ऊपर जिम्मेदारी नहीं डालेंगे तब तक हमारा, हमारी लीडरशिप नहीं बन सकती, हम विकसित नहीं हो सकते। सम्मान पाने के बजाय लोकप्रिय होने की कोशिश करना, यानी सम्मान पाने के बजाय लोकप्रिय होने की कोशिश करना, अगर हम करेंगे, लोकप्रिय होने की कोशिश करेंगे, सम्मान की कोशिश नहीं करेंगे, तो हमारे लिए ये घातक पाप के समान होगा। और टीम के सदस्यों की सलाह या सहायता नहीं लेना, ये हमारे लिए घातक है। योग्यता के बजाय नियमों पर ज़ोर देकर व्यक्तिगत प्रतिभा को हतोत्साहित करना, अगर हम ऐसा काम करेंगे तो हम उत्कृष्ट लीडर नहीं बन सकते हैं। आलोचना को रचनात्मक न रखना, यानी आलोचना को रचनात्मक न न रखना, ऐसे भाव अगर हम रखेंगे तो हम एक अच्छे टीम लीडर नहीं बन सकते हैं और उत्कृष्ट टीम लीडर नहीं बन सकते हैं। और हर एक टीम के सदस्यों में सबके ऊपर ज़िम्मेदारी का एहसास अगर हम विकसित नहीं करेंगे तो हमारी लीडरशिप बच नहीं सकती। और हर एक के साथ एक सा व्यवहार न करना, यानी सब हर एक के, हर एक के साथ एक सा व्यवहार करना, यानी अगर हम हर एक के साथ एक साथ व्यवहार करेंगे तो आज की प्रतिस्पर्धा के युग युग में हमारी लीडरशिप अच्छी नहीं रहेगी। जिसका कार्य अच्छा होगा, जो गुणात्मक गुणवत्ता में आगे होगा, उसको हम प्रशंसा का पात्र बनाना हमको पड़ेगा, नहीं तो यह हमारे लिए घातक हो जाएगा। और लोगों को जानकारी देने में असफल होना, अगर हम अपनी टीम के लोगों को सभी प्रकार की जानकारी को दैनिक रूप में नहीं देते हैं तो ये हमारे उत्कृष्ट लीडर के साथ अभिशाप है, पाप है, जिससे हमारा जीवन आगे नहीं बढ़ सकता है। तो दोस्तों, गलतियों से बचने के कई तरीके हैं। अगर हम इस प्रकार कोई भी टीम का लीडर होता है, वो गलती करता है, मैं भी दोस्तों सुनता हूँ और अनेक जगह पढ़ता हूँ, सुनता हूँ, तब मैं अपने भावों को व्यक्त करता हूँ। तो गलतियों से बचने के कई तरीके हैं। गलती इंसान, हर व्यक्ति इंसान करता, इंसान गलती करता है, लेकिन उसके बचने के तरीके हैं। परंतु विनाश से बचने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है उपलब्ध रहना। तो दोस्तों, हर निर्णय लेने की ज़रूरत नहीं है, परंतु आपको हमेशा सबके लिए सुलभ होना पर्याप्त है। अगर आ, कोई भी टीम है, उस टीम के अंदर जितने भी कर्मचारी हैं, कोई स्मार्ट हैं, तो वे आपकी जानकारी देते, उनको जो है अगर वह स्मार्ट होंगे तो आपको लगातार जानकारी देते रहेंगे। और अगर आपको जानकारी मिलती रहेगी तो आप निर्णय का एक हिस्सा और जब ऐसा होगा तो आप अपने कर्मचारियों का समर्थन आसानी से कर पाएँगे। आज के युग में जो युवा वर्ग है दोस्तों, उन लोगों को इस प्रकार का जो लीडरशिप जिनके जब वह लीडर बनने लग जाते हैं तो उनको इन बातों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए और दूस, और इससे अनुमानों की संभावना समाप्त हो जाएगी। किसी प्रकार का भी अनुमान हम नहीं कर पाएँगे। तो दोस्तों, उत्कृष्ट लीडर में सात जो घातक पाप से हमको बचना चाहिए। अगर हम उस इन सात चीज़ों से अगर हम बच जाएँगे तो हम अपनी लीडरशिप को आगे बढ़, बढ़ा सकते हैं। क्योंकि आज प्रतिस्पर्धा का युग है, भागा दौड़ी का युग है, प्रतिस्पर्धा बहुत आगे है, जनबल बहुत हो गया है। प्रतिस्पर्धा तब होती है दोस्तों जब जनबल बढ़ता है। जब किसी चीज़ की अधिकता होती है तो उस अधिकता को पाने, अधिकता में सभी चीज़ों को, सभी लोगों को बराबर हिस्सा नहीं मिल पाता है। तो उसके लिए हमको प्रयास करने पड़ते हैं। जिसके प्रयास सार्थक होंगे और जिसके गुण, गुणात्मक प्रयास होंगे वो आगे बढ़ेगा। और दूसरा दोस्तों, आज के कथन में मैं बताता हूँ को जो विजयी टीम होती है अच्छे लोगों को चुनती है। जो मैंने उत्कृष्ट लीडर के जो सात घातक पाप बताए, इन पापों से हमको हमेशा वंचित रहना चाहिए, इनसे अपने को संभालना चाहिए। और विजेता टीम अच्छे लोगों को हमेशा चुनती है। अपनी नई कोई भी जैसे कंपनी है, वो स्टाफ चुनते समय सर्वश्रेष्ठ लोगों को ही लिया जाता है और उनका सूत्र वाक्य एक ही होता है दोस्तों, जैसे बाज झुंड में नहीं रहते हैं, वह अकेला रहता है क्योंकि वह सबको तड़ा रहता है। आपको एक बार में एक ही बाज मिल पाएगा, एक बार में एक ही बार बाज बाज मिलेगा। बाज पक्षी होता है और उसके कहने का यह मतलब, हमारे कहने का यह मतलब है कि कमज़ोर व्यक्तियों के से आप दमदार टीम नहीं बना सकते। अगर आपके अगर कमज़ोर व्यक्ति होंगे उनसे हम एक समर्थवान टीम नहीं बना सकते हैं। और सशक्त प्रशासकों के सिर्फ तीन नियम हैं। अच्छे लोगों को चुनना, उन्हें बता देना कि कमज़ोरी ना करें, और फिर पूरी तरह उनका साथ देना, उनके साथ में रहना। अच्छे लोगों को चुनना सबसे महत्वपूर्ण है।
तो दोस्तों कि, किसी भी संगठन में मान लीजिए सौ से लेके दो सौ प्रतिशत सफलता तीन तत्वों के कारण होती है। अगर तीन कारण होते हैं, मान लीजिए हंड्रेड परसेंट हम लगाते हैं तो हंड्रेड परसेंट में दोस्तों साठ से लेके अस्सी तक के जो सफलता होती है वह तीन तत्वों के कारण होती है। सौ प्रतिशत तो नहीं हो सकती है, लेकिन साठ से लेके अस्सी प्रतिशत तक जो है सफलता जो है तीन तत्वों के कारण होती है। इन तत्वों को हमेशा अपने संज्ञान में हर व्यक्ति को रखना चाहिए, जिनको इस प्रकार की ज़िम्मेदारी दी जाती है, जो इस ज़िम्मेदारी तक पहुँच जाते हैं, अपने लक्ष्य तक पहुँच जाते हैं। तो स्पष्ट दिशा, तो अस्सी प्रतिशत, साठ से अस्सी प्रतिशत हम तब तब संगठन को बना सकते हैं, सफलता प्राप्त कर सकते हैं कि या तो हमारी दिशा स्पष्ट हो, और जो हमारे पास अगर खिलाड़ी है या कोई कार्य कर रहा हो, कोई सर्विस करने वाला हो, किसी संस्था में हो, तो जो अगर हम खिलाड़ी को ही ले हैं तो खिलाड़ी की सही टीम, खिलाड़ियों की टीम जो है वह सही होनी चाहिए। तीसरा, अच्छी आर्थिक स्थिति हो। आर्थिक स्थिति अगर हमको कमज़ोर, हमारी कमज़ोर होगी तो हम किसी भी टीम को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं, यानी जो हमारी विजेता हम नहीं बन पाएँगे। इसीलिए बहुत कम चीज़ें ही उतनी महत्वपूर्ण हैं जितना कि सही लोगों को सही जगह पर रखना। तो दोस्तों, जिनके साथ, यानी यदि हम किसी ऐसे व्यक्ति को काम पर न रखें, अगर हम ऐसे व्यक्ति को काम पर, इस प्रकार के व्यक्ति को अगर हम काम में नहीं रखें, इसमें न रखें जिसके साथ उसका नौकर और जो टेप रिकॉर्डर के साथ यानी वकील, bodyguard, teddy bear, police escort और माँ हो, ऐसे व्यक्ति को जो है जिसके साथ उसका नौकर है, टेप रिकॉर्डर का साथ है, वकील है, बॉडी है, गार्ड है, टेडी बियर है और पुलिस है और एक्स स्कॉट है भी हो। और जो टी, जो डींगे हाँके, जो बहुत बातें करता है, ज़रूरत से ज़्यादा बातें करता है, उससे पहले जिन तीन जो जो तीन मेन लोग होते हैं उनसे, उनके साथ काम किया हो और वह उन सबसे ज़्यादा स्मार्ट अच्छा हो, मतलब प्रतिभा वाली हो, जिसका बायोडाटा यानी इसीलिए बहुत कम चीज़ें ही उतनी महत्वपूर्ण हैं जितना कि सही लोगों की जगह पर रखना होता है। और जो आपके सवालों पर नाक भौं सिकोड़ता हो तो ऐसे लोगों को जो है अपने से दूर रखना चाहिए। और जो आपके सवालों पर अपने अपने शरीर के उसको बदलता रहता है, चेंज करता रहता है, सिकोड़ता है और कोई चीज़ पूछता है तो उसके भाव, उसके जो एक्शन हैं वह नकारात्मक होते हैं। जो बीच बीच में यह फ्लोंग का इस्तेमाल करता हो, जिससे व्यक्तिगत रेफरेंस पूछे जाने पर भी वह वह यानी सुबकने लगता है। और अगर उसको व्यक्तिगत रेफरेंस भी पूछते हैं तो उसमें भी उसका सही मन से वह नहीं बोलता है। जो अपने बालों और आँखों के रंग के बारे में फैसला करने में असफल रहता है। और जो मादक द्रव्यों के सेवन के अभियान से जुड़ा हुआ है, जो अपने ज़ोरदार मजाकों से आपको प्रभावित करने की कोशिश करता है, यानी डींगें हाँक कर, तो किसी भी ऐसे व्यक्ति को काम पर नहीं रखना चाहिए जिसके पास उसका नौकर, टेप रिकॉर्डर के साथ वकील, bodyguard, teddy bear, police expert, इस प्रकार के लोग हों तो उनको अपने पास नहीं रखना चाहिए। और जो डींगें हाँके उससे पहले जिन तीन कोई भी लोगों के साथ वो रहा हो उनके बारे में बात करे और ऊँची ऊँची बातें करे तो उन सबको ज़्यादा अपने अपने को अपने स्मार्ट समझे तो उससे भी दूरी बनानी चाहिए। जिसका बायोडाटा बहुत लंबा हो तो ऐसे लोगों से हमको कोई फ़ायदा नहीं होता है। और जिसका और जो अनेक प्रकार के विज्ञान विज्ञापनों वाले आदमी से ज़्यादा तेज़ी से बोलता हो और जो आपके सवालों, कोई भी सवाल जवाब आप करते हैं तो उसमें वह जो है अपना मुँह सिकोड़ता हो, जो बीच बीच में स्लैंग का इस्तेमाल करता हो, जिसके व्यक्तिगत रेफरेंस पूछे जाने पर वह दुम छिपाने की कोशिश करता हो और जो अपने बालों और आँखों के रंग से के बारे में फैसला करने में असफल रहता है, किस प्रकार के भाव होने चाहिए, जो मादक द्रव्यों के सेवन के अभियान से जुड़ा हो, जो अपने ज़ोरदार मजाकों से आपको प्रभावित करने की कोशिश करता हो, तो ऐसे लोग जो आवश्यकता से ज़्यादा जो घसीट कर लिखता हो, पूरी पूरी हर चीज़ के लिए जो है तुरंत कुछ न कुछ नई समस्या बताता हो तो ऐसे लोगों को भी काम पर नहीं रखना चाहिए। हँसते हँसते यह याद रखना चाहिए कि मर्ज़ी के नियम के अनुसार आदर्श बायोडाटा उस पद के भर जाने के एक दिन बाद आपके पास पहुंचेगा। फिर भी वही जगह पर सही लोगों को रखना आपके संगठन की सफलता के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। दोस्तों, लोगों को चुनने के पाँच सिद्धांत हैं जिनसे आप, आपने जो चुनी गई टीम है, टीम के लिए सर्वश्रेष्ठ उम्मीदवार चुनने में मदद मिलेगी। सबसे बड़ा है, संगठन जितना छोटा होगा, कर्मचारी उतना ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। दूसरा है, जाने कि आपको किस तरह से व्यक्ति की आवश्यकता है और तो न जाने कि काम में किसकी आवश्यकता है। और चौथा है, न जाने कि स्टाफ का संभावित सदस्य कैसा कैसा चाहता है। और इसके बाद दोस्तों, यानी जब आप सर्वश्रेष्ठ को नौकरी पर न रख सके तो उन युवाओं को रखें जो सर्वश्रेष्ठ बनने जा रहे हैं। तो इस प्रकार के दोस्तों आज के कि ऐसे उत्कृष्ट लीडर को अपने जीवन को सही ढंग से अपने कोई भी कार्य में आप लीड कर रहे हों तो उस कार्य को सही ढंग से संपन्न करने के लिए सात घातक पापों से बचने की हमको अवश्य आवश्यकता है। और विजेता टीम हमेशा दोस्तों अच्छे लोगों को चुनती है, यह आप निश्चित सोचिए, इसमें किसी प्रकार का भी बदलाव नहीं होना चाहिए। आज की प्रेरणादायक बातों के अनुसार दोस्तों, जो भी बातें मैंने कही अपने सोच के अनुसार, जितना मुझे ज्ञान है उसके अनुसार मैंने आज के परिवेश में जो प्रतिस्पर्धा का दौर चल रहा है, इसमें हमको स्पष्ट दिशा का ज्ञान होना चाहिए और खिलाड़ियों कोई भी हमारे साथ है उनकी सही दिशा होनी चाहिए, अच्छी आर्थिक स्थिति हो। इसलिए बहुत कम चीज़ें उतनी महत्वपूर्ण रखती जितना सही लोगों की सही जगह पर रखना होता है।
तो दोस्तों, हमें उत्कृष्ट लीडर जो होता है उनको सात घातक पापों से बचना चाहिए और विजेता टीम अच्छे लोगों को क्यों चुनती है उसके बारे में बताया। सात जो घातक पाप है दोस्तों, सम्मान पाने के बजाय लोकप्रिय होने की जो कोशिश करेगा वह उसके लिए घातक है। टीम के सदस्यों से सलाह या सहायता का आग्रह नहीं करेगा वह उसके लिए घातक है। योग्यता के बजाय नियमों पर जोर देकर व्यक्तिगत प्रतिभा को हतोत्साहित करेगा वह उसके लिए घातक है। आलोचना को रचनात्मक न रखना वह उसके लिए घातक है। टीम के सदस्यों में ज़िम्मेदारी का एहसास विकसित न करना वह उसके लिए घातक है। हर एक के साथ एक साथ व्यवहार करना वह उसके लिए घातक है। लोगों को जानकारी देने में असफल होना वह उसके लिए घातक है। तो दोस्तों, इन खास बिंदुओं का ध्यान रखते हुए आज के प्रतिस्पर्धा के युग में अगर हमको आगे बढ़ना है तो हम हमारे सामने जो चुनौतियाँ आती हैं, जो परिस्थितियाँ आती हैं, उस दौर में कैसे हम आगे बढ़ेंगे, उनको संज्ञान में ले लेकर के अपने जीवन को मार्गदर्शित करना प्रत्येक युवक का कर्तव्य है। जो होनहार युवक हैं, जिनको लंबा जीवन चलाना है, उनको इन बातों के बारे में सोचना चाहिए और अपने व्यक्तित्व को निखार ला करके आधुनिक प्रतिस्पर्धा के दौर में आगे बढ़ना चाहिए। सबके मंगल भविष्य की कामना के साथ इसी प्रकार दोस्तों, Anand Lekhni Vlogs में सबका हार्दिक स्वागत है। मैं इसी प्रकार किसी नई प्रेरणादायक बात से कल फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए सबको नमस्कार।